अगर आपकी पाँच सौ रुपये की छोटी छोटी सेविंग्स या बचत कह लो आप, वो आपका किसी दिन लाखों रुपए का फंड बन जाए तो आपको कैसा लगेगा? जी हाँ, बिल्कुल। आज हम कुछ ऐसी ही स्कीम आपके लिए लेके आए हैं जिसको आप पोस्ट ऑफिस की स्कीम भी बोल सकते हो। पोस्ट ऑफिस की स्कीम है पाँच सौ रुपये की सेविंग, सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ की सेविंग आपका लाखों रुपए का फंड बन सकता है। कैसे बन सकता है, इस स्कीम में ऐसा क्या है, सब कुछ इस स्कीम के बारे में आज बताएंगे आपको। इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देख लेना। जो ppf account, जिसको बोलते हैं पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ये पोस्ट ऑफिस की एक स्कीम है। आप ये फंड, ये जो ppf account है, अपने लिए तो खोल ही सकते हैं, साथ में अपने बच्चे के लिए भी खोल सकते हैं, ठीक है। साथ में अब ये बता देते हैं कि पोस्ट ऑफिस की जो छोटी स्कीम्स हैं उन पे रिटर्न तो कम मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, लेकिन लंबे समय तक अगर आप सेविंग करते हो, निवेश करते हो, इन्वेस्टमेंट करते हो उस स्कीम में लंबे टाइम के लिए, तो ये जो लंबे टाइम का पीरियड होता है ये आपको मालामाल ज़रूर कर सकता है, क्योंकि जो इंटरेस्ट होता है वो जुड़कर जब आपका प्रीमियम बड़ी रकम में बदल जाता है। जो इंटरेस्ट होता है ना, जब आप लंबे टाइम के लिए किसी स्कीम में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो जो आपका प्रीमियम होता है ना, वो इन्वेस्टमेंट जो आप कर रहे हो वो ब्याज के साथ जुड़ के ना आपका प्रीमियम बड़ी रकम में बदल जाता है, ठीक है। और जो वो फिर बहुत कई गुना तेज़ी से बढ़ता है, समझ रहे हो। लंबे टाइम के लिए अगर इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका जो फंड है वो पाँच सौ रुपये का फंड जो आपने शुरू किया था, कुछ सालों बाद आपको लाखों रुपए का फंड बन जाएगा आपका, अगर आप लंबे टाइम के लिए पीपीएफ में इन्वेस्टमेंट करते हो। तो इन स्कीम्स में एक तो पीपीएफ, एनएससी और सुकन्या समृद्धि योजना भी है, ठीक है। तो ये तीन स्कीम्स हैं, लेकिन हम बात कर रहे हैं पीपीएफ के बारे में। इनमें न सिर्फ आप खुद इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, बल्कि बच्चे के लिए भी खाता खोल सकते हो। आप खुद के लिए तो इन्वेस्टमेंट कर ही सकते हो, अपने बच्चे के लिए भी अकाउंट खोल सकते हो साथ में, ठीक है। वो सब अकाउंट कैसे खोलोगे, क्या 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 आपको करना पड़ेगा, वो सब इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देख लेना। और जो पीपीएफ और एनएससी है, उनकी जो आपको इंटरेस्ट मिलता है, पीपीएफ पे आपको 7.1% का इंटरेस्ट मिलता है अभी के टाइम में, और जो एनएससी है उस पे आपको 6.8% का इंटरेस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं कि अकाउंट आप अपने साथ अपने बच्चे का भी खोल सकते हो। अच्छी बात यह है कि आप अपने बच्चे के नाम पर भी एक ppf account खोल सकते हो, लेकिन अगर आप एक बच्चे के नाम पर ऐसा कर सकता है, एक अभिभावक ही अपने बच्चे के नाम पे ऐसा अकाउंट खोल सकता है, ठीक है। अगर आप पेरेंट हो तो आप खोल सकते हो। पोस्ट ऑफिस के नियमों के मुताबिक अगर किसी के दो बच्चे हैं तो एक नाबालिग बच्चे का ppf account माँ और दूसरे का पिता खुलवा सकता है। समझ गए? जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ पा रहे हो। और मम्मी पापा दोनों एक ही बच्चे के नाम पर माइनर ppf account नहीं खुलवा सकते। ये रूल्स हैं पोस्ट ऑफिस के जो पीपीएफ स्कीम को लेके आप यहाँ पे पढ़ पा रहे हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मम्मी पापा दोनों एक ही बच्चे के नाम पर माइनर ppf account नहीं खुलवा सकते। अब बात कर लेते हैं कि सरकार की तरफ से चलाई जाने वाली सेविंग स्कीम पीपीएफ की मैच्योरिटी अवधि पंद्रह साल है और ये ट्रिपल ई कैटेगरी में आता है। तो पंद्रह साल के लिए आप मैच्योरिटी जो पीरियड है मैच्योरिटी का वो पंद्रह साल है और ट्रिपल ई कैटेगरी में आता है। और पीपीएफ पाँच सौ रुपये से डेढ़ लाख रुपए तक सालाना निवेश कर सकते हैं। तो आप ये जो पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड है इसमें जो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं वो एक साल में फाइव हंड्रेड रुपीज़ से लेके डेढ़ लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट आप इसमें कर सकते हैं। और जो आपको ब्याज मिलेगा इस पे, जो आपको इंटरेस्ट जो मिलेगा वो सेवन पॉइंट वन परसेंट का होगा। अब बात कर लेते हैं कि पोस्ट ऑफिस में खाता खोलने का विकल्प और बाद में हर साल पाँच सौ रुपये एक बार में जमा करना ज़रूरी, ठीक है। आप अकाउंट खोल सकते हो एक साल में पाँच पाँच सौ रुपये एक बार जमा करना ज़रूरी है। एक कारोबारी साल में डेढ़ लाख रुपए से ज़्यादा जमा नहीं कर सकते। मतलब पाँच सौ रुपये आपको जमा करने हैं, पाँच सौ से लेकर डेढ़ लाख रुपए में आप इसमें एक साल में ppf account में आप जमा कर सकते हो। और ये पंद्रह साल का लॉक इन होता है, पंद्रह साल के लिए लॉक हो जाता है। आप बस इन, अपना इन्वेस्टमेंट करो और मैच्योरिटी के बाद आप पाँच पाँच साल के लिए बढ़ा भी सकते हैं इसको। अगर आप आपका पंद्रह साल पूरे हो गए, आप इसको फिर बढ़ाना चाहते हैं तो पाँच पाँच साल के लिए और बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और तीन साल बाद ppf account के बदले लोन भी ले सकते हैं आप, समझ रहे हो।
एक साल में 500 से लेके डेढ़ लाख का इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो। पंद्रह साल का लॉक इन होता है, पंद्रह साल की मैच्योरिटी अवधि होती है, इसकी पीरियड होता है। और उसके बाद जो तीन साल हो जाएंगे ना जब आपके ppf account को, तो आप इस पे लोन, और जब पाँच से सात साल हो जाएंगे आपके ppf account को, तो आप फिफ्टी परसेंट रकम निकाल सकते हैं। और सरकार हर तीन महीने बाद ब्याज दर की समीक्षा करती है, ठीक है। तो ये सारे रूल्स हैं इस ppf account के। I hope आप समझ गए होंगे कि पाँच से सात साल के बाद आप फिफ्टी परसेंट जो अपनी रकम है उसमें से वो निकाल भी सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि ppf account किसी पोस्ट ऑफिस या बैंक में अपने नाम से या नाबालिग के नाम पर पेरेंट्स खोल सकते हैं, ठीक है। आप बैंक में भी खोल सकते हो, पोस्ट ऑफिस में भी खोल सकते हो ppf account. और नियमों के अनुसार यहाँ पे आप ppf account अगर पोस्ट ऑफिस में खोलते हो तो आपको ज़्यादा बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं बैंक के बजाय। तो आप कोशिश करें कि जो ppf account है एक बार आप चेक कर लें बैंक में कितना इंटरेस्ट आपको मिल रहा है। लेकिन हम यहाँ जो बात कर रहे हैं वो पोस्ट ऑफिस के बारे में बात कर रहे हैं। और जो ppf account खोलने के लिए आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये चाहिए, ठीक है। आप पाँच सौ रुपये से अपना ppf account open कर सकते हैं। और नए नियम में बारह बार पैसे जमा करने की सीमा को ख़त्म कर दिया गया है। तो आप एक महीने में एक बार, एक से ज़्यादा बार भी पीएफ में पैसे, ppf में पैसे जमा कर सकते हैं। तो ये कुछ रूल्स हैं, आपको यहाँ पे इन समझाना ज़रूरी था ppf public provident fund के बारे में कि आप छोटी सी सेविंग्स, पाँच सौ रुपये की सेविंग्स भी आपकी लाखों रुपए के फंड में बदल सकती है। पाँच सौ रुपये से लेके डेढ़ लाख का आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो पब्लिक प्रोविडेंट फंड, जो पोस्ट ऑफिस की एक स्कीम है। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। और कुछ इस तरह के वीडियोस आपको चाहिए, आप जानना चाहते हो कि ऐसे स्कीम्स, ऐसे फंड्स के बारे में, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो।